हमारे आसपास की खूबसूरत सी दुनिया खूबसूरत क्यों लगती है? क्योंकि ये रंगीन है। और चीज़ें हमको रंगीन क्यों नज़र आती हैं? इनमें अलग-अलग रंग हमको नज़र आते हैं, तो ये विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के एक विशेष वर्ग के कारण नज़र आते हैं, जिनके लिए हमारे नेत्र सेंसिटिव हैं। और इस वर्ग को हम कहते हैं विजिबल वेव्स, यानी कि दृश्य प्रकाश। दृश्य प्रकाश का तरंग दैर्ध्य एक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म जैसे कि बैक्टीरिया या प्रोटोजोआ की कोटि का होता है। ये दृश्य प्रकाश का तरंग दैर्ध्य four into ten to the power minus seven से seven into ten to the power seven metre की रेंज का होता है और इसे सबसे पहले बताया था सर आइजैक न्यूटन ने। सर आइजैक न्यूटन ने एक प्रिज्म के द्वारा श्वेत प्रकाश को सात रंगों में बंटने की घटना को बताया और इससे ही हमें पता चला कि श्वेत प्रकाश सात रंगों से मिलकर बना हुआ है। ये बेहद सात खूबसूरत रंगों के केमिकल सब्सटेंस से रिएक्शन के कारण ही चीज़ें हमको रंगीन नज़र आती हैं। एक एग्जाम्पल यदि मैं लूँ कि हमको पत्ते हरे क्यों नज़र आते हैं, तो हम जनरल सा आंसर देते हैं कि पत्तों में क्लोरोफिल होता है। तो वास्तव में क्लोरोफिल के कारण ही हरा रंग क्यों नज़र आता है? तो जब श्वेत प्रकाश, जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम इस पत्ते पर पड़ता है तो विजिबल प्रकाश की, दृश्य प्रकाश के सारे रंग इस पत्ते के द्वारा अवशोषित हो जाते हैं। और जब ये विजिबल रेंज इस क्लोरोफिल से, पिगमेंट से इंटरैक्ट करता है तो ये ग्रीन रंग को रिफ्लेक्ट करता है, इसलिए पत्ते हमको हरे नज़र आते हैं। वैसे ही सारी वस्तुओं के साथ भी होता है, उनमें जो अलग-अलग केमिकल सब्सटेंस रहते हैं उनसे इंटरेक्शन के कारण ही विजिबल प्रकाश रिफ्लेक्ट होता है और हमारी आँखों तक जो तरंग दैर्ध्य पहुंचता है हमको वस्तु उसी रंग की नज़र आती है। ये सात रंग में दो तीन रंग कंबाइन होते हैं और चीज़ों के अलग-अलग रंग हमको नज़र आते हैं। जैसे कि हम सोचें कि ये आकाश हमको नीला क्यों नज़र आता है, तो जो सूर्य से आने वाली प्रकाश है वो एटमॉस्फेयर में जब एंटर करती है तो एटमॉस्फेयर में जो ऑक्सीजन और नाइट्रोजन होते हैं उनसे इनका इंटरेक्शन होता है, जिसके कारण जो ब्लू कलर है, ब्लू कलर की वेवलेंथ है वो अधिक स्कैटर हो जाती है और हमको आकाश नीला नज़र आता है। वैसे ही हम देखें कि सूर्य जब ढलता हुआ रहता है और उगता हुआ रहता है तो वो हमको लाल और पीले रंग का नज़र आता है, कुछ इस ऑरेंज और रेड कॉम्बिनेशन में नज़र आता है। वो इसलिए क्योंकि सारे ब्लू कलर के वेवलेंथ तो स्कैटर हो चुके होते हैं, तो बचता है रेड और येलो कलर का वेवलेंथ, जिसके कारण हमको जो सन है, सूर्य है, वो रेड कलर का नज़र आता है।
यदि मैं रंगों के बारे में डीपली बात करूं तो हमारे ब्रह्मांड में मौजूद तारे हैं। इन तारों को हम देखें तो कोई तारे हमको लाल नज़र आते हैं और कोई तारे हमको नीले नज़र आते हैं। तो इनमें से बताओ कौन सा तारा ज़्यादा अधिक गर्म होगा? यदि हम बात करें विजिबल लेंथ की, जो हॉटर ऑब्जेक्ट रहते हैं, गर्म वस्तुएं रहती है, वो शॉर्ट वेवलेंथ देती हैं और जो ठंडी वस्तुएं रहती हैं कंपैरेटिवली वो हमको लॉन्गर वेवलेंथ देती है। यानी कि हमारे पास यदि दो तारे हैं, एक नीले कलर का और एक लाल कलर का, तो उनमें से ज़्यादा गर्म कौन सा हुआ? जो नीले रंग का तारा है वो ज़्यादा गर्म होगा। हम यदि अपने घर में गैस का फ्लेम देखें तो अगर वो कम गर्म रहता है तो वो लाल जलता है, लेकिन अगर वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है तो वो पूरा ब्लू कलर, और हमारे गैस का फ्लेम ब्लू ही रहता है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा गर्म होता है, बहुत ज़्यादा गर्म पिंड से उत्सर्जित होते हैं, इसलिए वो ब्लू कलर के रहते हैं। तो इस प्रकार हम सात कलर दृश्य प्रकाश में देख सकते हैं। इनका जो आवृत्ति होती है वो four into ten to the power fourteen hertz से लेकर seven point five into ten to the power fourteen hertz की होती है और ऊर्जा three into ten to the power minus nineteen से five into ten to the power minus nineteen joule की होती है। इनकी उत्पत्ति का मुख्य कारण क्या है? सूर्य, क्योंकि सूर्य से जो प्रकाश मिल रहा है वो दृश्य प्रकाश है। सूर्य के बिना अंधेरा हो जाता है और हम चीज़ों को नहीं देख पाते। और इसका दूसरा जो मुख्य स्रोत है वो है उत्तेजित परमाणु। अगर हम इनके डिटेक्टर की बात करें तो इनका सबसे अच्छा डिटेक्टर क्या है? मानव नेत्र, क्योंकि हमारी आंखें विजिबल लाइट के लिए सेंसिटिव हैं। यदि हम इनके गुणों का देखें तो दृश्य प्रकाश दृष्टि संवेदना उत्पन्न करते हैं, मतलब इसके कारण ही हम देख पाते हैं। जो ऑप्टिकल सेंस होता है वो दृश्य प्रकाश के कारण ही होता है। विजिबल लाइट में केमिकल इफेक्ट होता है, ये केमिकल रिएक्शंस कर सकते हैं और इसी कारण ये फोटोग्राफिक प्लेट को भी इफेक्ट करते हैं। नेक्स्ट यदि हम देखें तो विजिबल लाइट में प्रकाश विद्युत प्रभाव होता है। इसी कारण जब किसी पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी की प्रकाश किसी धात्विक प्लेट पर पड़ती है तो उसमें से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगते हैं, जिस घटना को हम प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। हमारे आसपास की जगत की विभिन्न जानकारियां जैसे गैलेक्सीज की, विभिन्न तारों की, ब्रह्मांड की, इन सब की जानकारियां भी हमको विजिबल प्रकाश के द्वारा ही प्राप्त होती है। तो जो बेहद खूबसूरत सी दुनिया हमको हमारे आसपास नज़र आती है वो केवल दृश्य प्रकाश के कारण ही नज़र आती है। जब साइंटिस्ट हर्शल ने 1800 में विभिन्न तरंग दैर्ध्य के विभिन्न विजिबल तरंग दैर्ध्य के ताप का मापन किया तो उन्होंने देखा कि लाल रंग के बाद एक इनविजिबल तरंग दैर्ध्य था जिसका तापमान और भी अधिक पाया गया। इस इनविजिबल रेंज को उन्होंने नाम दिया इंफ्रारेड तरंगे, क्योंकि इनका तापमान अधिक था इसलिए उन्होंने इन तरंगों को ऊष्मा तरंगों का नाम दिया, क्योंकि इन तरंगों के कारण ही वस्तुओं में ऊष्मीय प्रभाव पाया जाता है। यदि इंफ्रारेड रेडिएशन किसी ऑब्जेक्ट के द्वारा अवशोषित कर ली जाती हैं तो वो वस्तुएं गर्म हो जाती हैं। या हम कह सकते हैं कि जो हॉटर ऑब्जेक्ट्स होते हैं वो इंफ्रारेड रेडिएशन उत्सर्जित भी करते हैं। जैसे कि हम बात करें, अगर हम किसी वस्तु को जलाते हैं, गर्म करते हैं, गर्म करने पर उसमें से जो ऊर्जा है वो दृश्य प्रकाश के रूप से निकलती है, जिसको हम आग कहते हैं। लेकिन जो ह्यूमन बॉडी है, जैसे हमारा शरीर, वो भी तो रेडिएशंस उत्पन्न कर रहा है, उसमें भी गर्मी होती है। तो ये रेडिएशंस कौन से रेंज में आती है? ये इंफ्रारेड। इन तरंगों का यदि तरंग दैर्ध्य हम देखें तो ये होता है seven into ten to the power minus seven से लेके one into ten to the power minus three metre की रेंज का होता है। और इनकी आवृत्ति देखें तो ये three into ten to the power eleven से four into ten to the power fourteen hertz तक की होती है। इनकी ऊर्जा two into ten to the power minus twenty two से three into ten to the power minus nineteen joule की होती है। और इनके स्रोत होते हैं गर्म पिंड। जो इंफ्रारेड रेडिएशन है इनके डिटेक्टर की बात करें तो इनके डिटेक्टर यानी इनके संसूचक होते हैं थर्मोपाइल या फिर बोलोमीटर। यदि हम आ, अपने घरों में टीवी को के चैनल को चेंज करते हैं तो हम इस्तेमाल करते हैं रिमोट। जब हम रिमोट का बटन दबाते हैं तो चैनल चेंज हो जाता है। तो कोई ना कोई यहाँ से इंस्ट्रक्शन है जो टीवी तक जाता है और ये इंस्ट्रक्शन, ये सूचना किसके माध्यम से जाती है? ये जाती है इंफ्रारेड रेडिएशंस के माध्यम से, जो कि इनविजिबल होती है। वैसे ही आकाश में खगोलीय पिंड में कोई परिवर्तन होता है तो उनमें से भी जो सूचनाएं मिलती हैं वो हमको इंफ्रारेड तरंगों के माध्यम से प्राप्त होती है। क्योंकि इंफ्रारेड तरंगों का जो वेवलेंथ है वो बहुत ही अधिक होता है। इनका वेवलेंथ अधिक होने के कारण इनमें प्रकीर्णन की घटना कम होती है, ये ज़्यादा स्कैटर नहीं होते हैं और ये बहुत दूर तक गमन कर पाते हैं। यदि हम सूर्य से आने वाली इंफ्रारेड रेडिएशंस की, तो कुछ इंफ्रारेड रेडिएशंस बादलों के द्वारा परिवर्तित हो जाती हैं, बादलों के द्वारा परावर्तित हो जाती हैं और कुछ इंफ्रारेड रेडिएशंस पेनिट्रेट करते हुए पृथ्वी में पहुंच जाती हैं। जब पृथ्वी में पहुंचती हैं तो यहाँ पर जो स्नो है, डस्ट है, माउंटेन्स है, जो पृथ्वी पर पाई जाने वाली वस्तु हैं, इनके द्वारा इनका अवशोषण हो जाता है।
और ये इंफ्रारेड तरंगे इनमें ऊष्मीय प्रभाव प्रदर्शित करती हैं। और जब ये वस्तुएँ इंफ्रारेड तरंगों को वापस रेडिएट करती हैं, उत्सर्जित करती हैं, तो ये लॉन्गर वेवलेंथ में रेडिएट करती हैं। जो सूर्य से आ रही है वो शॉर्टर वेवलेंथ में है, मतलब उसका वेवलेंथ या तरंग दैर्ध्य कम है, जिसके कारण वो पेनिट्रेट कर रही हैं। लेकिन जो वस्तुएँ से उत्सर्जित हो रही हैं उनका वेवलेंथ अधिक है। और इन्हीं तरंगों को जब संसूचक के द्वारा डिटेक्ट किया जाता है तो ये काम आती हैं, उपयोग आती हैं पृथ्वी के अध्ययन में। किस रीजन पर सिविलाइजेशन बढ़ गया है, जैसे मान लो खेत, खेतों को काट कर वहाँ पर भूमि समतल कर दी गई है या फिर वहाँ पर बिल्डिंगें बना दी गई हैं, तो उनमें से निकलने वाले रेडिएशंस अलग रेंज में होंगे, ग्रीन वेजिटेशंस के रेडिएशन अलग रेंज में होंगे। इस तरीके से पृथ्वी के भूभाग के अध्ययन में भी इंफ्रारेड रेडिएशन का स्पेक्ट्रम हमारे लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। अवरक्त तरंगों में ऊष्मीय गुण होने के कारण ये ग्रीन हाउस प्रभाव को प्रदर्शित करती हैं। ये ग्रीन हाउस प्रभाव क्या होता है, इसको हम अपने नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे। इनका तरंग दैर्ध्य बहुत अधिक होने के कारण ये धुंध में, कोहरे में आसानी से गमन कर सकती हैं और इसीलिए इनका प्रयोग नाइट विजन्स कैमरे में किया जाता है, ताकि अंधेरे में भी ये रेडिएशंस आसानी से कहीं का भी फोटो कैप्चर कर सके। और यदि हम नाइट विजन कैमरे की बात करें तो वहाँ पे विजिबल लाइट तो होती नहीं है, तो वस्तुओं से निकलने वाली, एनिमल्स, ह्यूमन बीइंग से निकलने वाली इंफ्रारेड रेडिएशंस को ये कैमरे डिटेक्ट करते हैं और उनकी फोटोग्राफी आसानी से ली जा सकती है। अवरक्त किरणों से निर्मित अवरक्त लैंप का उपयोग काय चिकित्सा यानी कि फिजिकल थेरेपी में भी किया जाता है। और वैसे भी हम जानते हैं कि TV set, video recorder, hi fi में जो रिमोट होते हैं जिनके द्वारा ये संचालित होते हैं, इन सभी में इंफ्रारेड तरंगों का ही इस्तेमाल किया जाता है। वैसे एक बात बताऊं, जो सर्प होते हैं यानी स्नेक, वो भी अवरक्त किरणों के अच्छे संसूचक हैं। वो अवरक्त किरणों को डिटेक्ट कर लेते हैं और आसानी से अपने प्रे को यानी अपने शिकार को वो जान जाते हैं और खतरे का भी आभास वो कर लेते हैं। जो इंफ्रारेड तरंग के तरंग दैर्ध्य की कोटि होती है वो सुई के नोक की कोटि की होती है, मतलब ये इंफ्रारेड तरंगे सुई की नोक की कोटि से ही डिफ्लेक्ट हो सकते हैं या फिर इनसे इंटरैक्ट हो सकते हैं। अब हम बात करते हैं माइक्रोवेव्स की यानी कि सूक्ष्म तरंगों की। ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में एक निश्चित वर्ग को घेरे हुए हैं जिनका तरंग दैर्ध्य शुरू होता है one into ten to the power minus three metre की रेंज से one into ten to the power minus one metre तक। और इनकी आवृत्ति हम देखें तो ये three into ten to the power nine hertz से three into ten to the power eleven hertz तक की होती है।
इनकी ऊर्जा 2 into ten to the power minus twenty four से 2 into ten to the power minus twenty two joule तक की होती है। और इनको सबसे पहले खोजा था साइंटिस्ट हर्ट्ज ने 1888 में। और इन तरंगों के स्रोत होते हैं विशेष प्रकार के निर्वात ट्यूब, मैग्नेट्रॉन, गन डायोड आदि। यदि हम इनके डिटेक्टर की बात करें तो इनका डिटेक्टर होता है बिंदु संपर्क डायोड यानी कि पॉइंट कांटेक्ट डायोड। सूक्ष्म तरंगों की यदि हम तरंग दैर्ध्य की कोटि देखें तो ये बटरफ्लाई यानी कि एक तितली की कोटि की होती है। और यदि हम इनके गुणों की बात करें तो ये संकीर्ण प्रकाश पुंज के रूप में गमन करते हैं, क्योंकि ये बड़े अवरोधों से विवर्तित नहीं होते हैं और इसी कारण इनका उपयोग किया जाता है रडार प्रणाली में। और इन तरंगों का उपयोग किया जाता है दूर संचार में। यदि हम देखें तो इन तरंगों का प्रयोग माइक्रोवेव ओवन में भी किया जाता है। यानी हम पुरानी पद्धति को देखें तो जब हम खाना पकाते हैं तो हम ऊर्जा देते हैं, वो ऊर्जा प्राप्त होती है बर्तन को और उसके बाद खाना पकता है, जिसके कारण खाना पकने में टाइम लगता है। लेकिन यदि हम माइक्रोवेव की बात करें तो माइक्रोवेव ओवन में इन सूक्ष्म तरंगों के द्वारा खाना बहुत आसानी से जल्दी पक जाता है। कारण ये है क्योंकि इसमें ऊर्जा बर्तन को स्थानांतरित नहीं होती है, बल्कि इन तरंगों की ऊर्जा किसको प्राप्त होती है? जल को। यदि हम जल का कंस्ट्रक्शन देखें तो वो होता है H2O, जिसमें कि जो जल का मॉलिक्यूल होता है वो ध्रुवित होता है। इसमें एक धनात्मक ध्रुव होता है, ध्रुव का केंद्र होता है और ऋणात्मक ध्रुव का केंद्र होता है। और यदि इसके अनुनादी आवृत्ति देखें तो जल के अणुओं की अनुनादी आवृत्ति जो होती है वो three into ten to the power nine hertz की होती है। जब इन्हीं आवृत्ति का माइक्रोवेव तरंग इस खाद्य पदार्थ पर आपतित होता है तो ये प्रभावित करती है जल के अणुओं को और ये जल इनकी ऊष्मा को अवशोषित कर लेता है, इनकी ऊर्जा को अवशोषित कर लेता है और ये स्थानांतरित होती है खाद्य पदार्थ पे, जिसके कारण खाना बहुत आसानी से और जल्दी पक जाता है। माइक्रोवेव ओवन में यदि हम देखें तो वहाँ पर मैग्नेट्रॉन लगा होता है जो कि माइक्रोवेव का उत्सर्जन करता है या माइक्रोवेव को उत्पन्न करता है। इसी सिद्धांत पर माइक्रोवेव ओवन भी काम करता है।
विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम में सबसे बड़ी तरंग दैर्ध्य वाले वर्ग है रेडियो वेव्स की। अगर हम इस रेडियो वेव्स की कोटि देखें तो एक बॉटल की कोटि से लेकर ये बड़ी-बड़ी बिल्डिंग, चट्टान और हम कह सकते हैं कि पृथ्वी के डायामीटर से भी बड़ी हो सकती है। इसका wavelength one into ten to the power minus one metre से अधिक होता है। इसकी आवृत्ति three into ten to the power nine hertz से कम होती है और इसकी ऊर्जा two into ten to the power minus twenty four joule से कम होती है। मतलब सबसे कम ऊर्जा वाला वर्ग रेडियो वेव का होता है। रेडियो वेव को सबसे पहले 1899 में मार्कोनी के द्वारा खोजा गया था और इसके स्रोत होते हैं त्वरित आवेश या फिर दोलित्र परिपथ। इनके डिटेक्टर की बात करें तो रिसीविंग एंटीना यानी कि अभिग्राही एंटीना के द्वारा इनको संसूचित किया जाता है। इनके गुण यदि हम देखें, क्योंकि इनका तरंग दैर्ध्य बहुत अधिक होता है तो ये बड़े-बड़े वस्तुओं से भी विवर्तित आसानी से हो जाती हैं, क्योंकि बड़े वस्तुओं की कोटि का इनका तरंग दैर्ध्य होता है, इसलिए बड़ी वस्तुएं इनको आसानी से विवर्तित कर देती हैं। यही कारण है कि बड़ी-बड़ी बिल्डिंगों की उपस्थिति में रेडियो वेव्स आसानी से विवर्तित हो जाते हैं। इनका उपयोग देखें तो इनका उपयोग दूरसंचार मतलब कि दूरदर्शन में और, अ, रेडियो, अ, स्टेशंस में इनका उपयोग किया जाता है। हम यदि संचार की बात करें तो जो बड़े तारों की खोज हुई जैसे कि सीरियस और वेगा, इन तारों से आने वाली रेडियो तरंगों के कारण ही हम इनको डिटेक्ट कर पाए। ब्रह्मांड में होने वाली कई खगोलीय घटनाओं का अध्ययन भी इन रेडियो तरंगों के द्वारा ही किया जाता है। यदि हम रेडियो तरंगों की बात करें तो उनका उपयोग एंटरटेनमेंट के लिए किया जाता है। दूरदर्शन में हम क्या करते हैं, एंटरटेनमेंट करते हैं, अपना विभिन्न सीरियलों को देखते हैं, गाने सुनते हैं, पिक्चर देखते हैं, तो एंटरटेनमेंट होता है। साथ-साथ इंफॉर्मेशन के भी काम आता है, जैसे कि हम न्यूज़ देखते हैं या फिर कोई, अ, जोग्राफिकल चैनल देख रहे हैं, हिस्टोरिकल चैनल देख रहे हैं, तो हमारा इंफॉर्मेशन भी बढ़ता है। कम्युनिकेशन के काम आता है, हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक रेडियो तरंगों के द्वारा कम्युनिकेट कर सकते हैं। रेडियो स्ट-, रेडियो स्टेशंस में भी इन रेडियो तरंगों का उपयोग किया जाता है।
यदि हम रेडियो स्टेशंस की बात करें तो स्पेस स्टडी के लिए हमारे पास इतना बड़ा रिसीविंग एंटीना है जिसका डायामीटर 305 मीटर का है। यानी हम फुटबॉल ग्राउंड की बात करें तो तीन फुटबॉल ग्राउंड इसके अंदर आ जाएँगे। और इसी रेडियो एंटीना की सहायता से हम आकाश में होने वाली घटनाओं का अध्ययन कर लेते हैं। और इसी प्रकार क्वेजार्स जैसे स्टार्स की भी हमने स्टडी इन रेडियो स्टेशंस में की है। और विभिन्न रेडियो स्टेशन में हम इस प्रकार के रिसीविंग एंटीनाज लगाते हैं और हम ब्रह्मांड का अध्ययन कर सकते हैं। तो इस प्रकार हमारे पास जो विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम मौजूद है, उसमें से दृश्य प्रकाश के द्वारा हम इस खूबसूरत दुनिया को देख सकते हैं और जो इनविजिबल तरंगे हैं, उनके कंपोजिशन को हम कंबाइन करके विभिन्न खगोलीय पिंडों के अपने आसपास उपस्थित वस्तुओं का अध्ययन आसानी से कर सकते हैं। जैसे कि माइक्रोवेव, एक्स रेज और रेडियो वेव्स का कंबाइन यदि हम स्पेक्ट्रम लें तो उसके द्वारा हम स्टार्स का अध्ययन कर सकते हैं। वैसे ही infrared, X rays, visible rays आदि स्पेक्ट्रम का अध्ययन करके हम पृथ्वी पर मौजूद वेजिटेशंस, यहाँ पर मौजूद सिविलाइजेशन, यहाँ के वेदर, होने वाले परिवर्तन, इन सारी चीज़ों का अध्ययन आसानी से कर सकते हैं।